Welcome back to our YouTube channel Vidya Mahasagar. स्वागत है आपका। आज हम पढ़ेंगे नया चैप्टर यानी कि नया पार्ट PROBABILITY, हिंदी में उसे कहते हैं हम संभावना, ठीक है। तो चलिए हम इसको शुरू करते हैं। और जिसने मेरी अभी तक पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं, अभी तक जितने भी 14 चैप्टर हैं क्लास 10th के, मैंने सारे कवर कर दिए हैं, किए हुए हैं, और उनमें से कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक जो छूट गए हैं मेरे कहने, मैं उनको अगली वीडियो में, अगली, अब से जो अगली वीडियो आएंगी उनमें कवर कर दूंगा सारी। तो फिर क्या कहते हैं, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उनको जाके देखिए और उनसे आपको बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा। और जो मैंने वही चीज़ कवर करी है जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, और उनको अच्छे से अच्छे तरीके से उनको आपको समझाने की पूरी कोशिश की है, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वो समझ में आएंगे। आज हम पढ़ेंगे PROBABILITY। और अगर अभी तक आपने चैनल को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और हमारी वीडियो को प्लीज लाइक शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको कैसी लगेगी। वीडियो खत्म होने के बाद बताइएगा, ठीक है। तो चलिए हम बिना कहीं किसी देरी के अब शुरू करते हैं फटाफट से। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है प्रश्नावली पंद्रह दशमलव एक, एक ही एक्सरसाइज है इसमें भी, लेकिन मैं इसमें से दो, एक ही दो वीडियो बनाऊंगा मिनिमम, जिसमें से सारे जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैं हर टाइप के कवर कर दूं आपको आपके पेपर के लिए, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, which of the following can not be the PROBABILITY of an event. सबसे पहले PROBABILITY क्या होती है? PROBABILITY किसी चीज के होने की संभावना। जैसे हम कहेंगे कि, अ, कल बारिश होगी, वो संभावना है, लेकिन अभी हम बता, अभी हम श्योर नहीं है कि कल बारिश होगी या नहीं होगी, ठीक है, ये भी एक संभावना है। जैसे कह देंगे कि मैं कह दूं कि एक टोकरी में चार सेब हैं और चार संतरे हैं, ठीक हो गया। आपने आंख बंद करके एक चीज उठाई तो उसकी क्या संभावना है कि वो सिर्फ सेब ही सेब हो या फिर केला या फिर संतरा ही संतरा हो। संभावना है कि वो एक संतरा होगा, लेकिन आप क्योंकि आप फिक्स नहीं है कि वो आपके हाथ में जो भी आया वो सेब ही सेब आया, तो वहां पर भी संभावना होती है, यानी कि PROBABILITY होती है किसी भी चीज की, ठीक है। हम कह सकते हैं कि एग्जाम में, हम कह देंगे मोहन एग्जाम में पास होगा या फिर फेल होगा, PROBABILITY है। अगर उसने पढ़ाई नहीं की तो वो फेल हो जाएगा, उसने मेहनत करी तो पास होगा। लेकिन अगर हमको पता नहीं है कि वो कैसा है पढ़ने में, पढ़ाई करता है नहीं करता है, तो हम वहां पर अनुमान लगा सकते हैं कि यार हाँ भाई पास भी हो सकता है फेल भी हो सकता है, हम तो उसको जानते नहीं है, ऐसा कह देंगे। ये होती है PROBABILITY, यानी कि किसी भी चीज के होने की संभावना को हम PROBABILITY कहते हैं, ठीक है। और मैं बता दूं PROBABILITY कभी भी वन से बड़ी नहीं होती है, PROBABILITY कभी भी वन से बड़ी नहीं होती है और जीरो से छोटी नहीं होती है। जीरो और वन के बीच में कुछ भी PROBABILITY हो सकती है, zero point nine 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 भी PROBABILITY होगी, zero point zero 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 one भी PROBABILITY होगी, ठीक है। लेकिन माइनस वन कभी PROBABILITY नहीं होगी, और वन से बड़ा यानी कि वन अपॉन वन तो होगी, लेकिन अगर टू अपॉन वन है यानी कि टू कभी भी PROBABILITY नहीं, वन से बड़ी PROBABILITY सीधे याद रखिए, जीरो से छोटा और वन से बड़ा PROBABILITY कभी नहीं हो सकती। जो मैक्सिमम PROBABILITY होगी वो वन होगी और मिनिमम जो होगी वो जीरो होगी, ठीक है, समझ गए। और PROBABILITY क्या होता है, मैंने जैसे आपको बताया PROBABILITY दो चीज की होती है, होने की संभावना प्लस ना होने की संभावना। हम ऐसे लिखते हैं, पी ई लिखा मैंने, पी ई मतलब कि कोई भी इवेंट यानी किसी भी चीज के होने की संभावना को हम पी ई लिखते हैं, मतलब PROBABILITY ऑफ इवेंट। और पी नॉट ई यानी भी उसी चीज के ना होने की संभावना को हम नॉट ई से दिखाएँगे तो होता है वन, यानी कि होने की संभावना प्लस ना होने की संभावना इज इक्वल टू वन होता है, यानी कि फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है। जैसे मान लो, हम्म, क्या कहते हैं कि मोहन, मोहन का एग्जाम्पल लेते हैं, मोहन पेपर में पास होगा फिफ्टी परसेंट है, मोहन पेपर में फेल होगा वो भी फिफ्टी परसेंट, यानी कि fifty plus fifty hundred percent complete हो गया, एक हो गया वो, ठीक है। चलिए अब हम क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको PROBABILITY का जो बेसिक कंसेप्ट है वो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो अब देखिए which of the following can not be the PROBABILITY of an event. अब हम यहाँ पर निकाल लेंगे कि ये जो चार हैं ए बी सी डी, इनमें से कौन सा PROBABILITY नहीं हो सकता है, ठीक है। वैसे अगर जिसको अभी तक PROBABILITY समझ में आई होगी तो उसको देख के ही पता चल गया होगा कि कौन सी इसमें PROBABILITY नहीं होगी, लेकिन फिर भी मैं आपको सॉल्व करके बताऊँगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, ठीक है। कहते हैं दोस्तों, तो देखिए सबसे पहले देखिए टू अपॉन थ्री है। जब हम टू अपॉन थ्री, मैंने आपको बताया है कि PROBABILITY कब होती है, PROBABILITY वन से छोटी और जीरो से वन के बीच में होती है। जब हम थ्री से टू को डिवाइड करेंगे तो सबसे देखो ये मैंने यहाँ पर कर देता हूँ, थ्री से टू को पॉइंट लगा, पॉइंट लगाएँगे तो एक जीरो आएगा, यानी कि थ्री सिक्स जा एटीन, फिर ट्वेंटी आया, फिर थ्री सिक्स जा एटीन, फिर से ट्वेंटी आया, फिर थ्री सिक्स जा एटीन, यानी कि आएगा zero point six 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 आते रहेगा। और जो ये है, ये आप देखिए ये वन से छोटा है कि नहीं है, वन से छोटा है, ये जो है ये जीरो से बड़ा है zero point six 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 और वन से छोटा है, ठीक है। तो ये क्या कहते हैं, ये तो हमारी PROBABILITY होगी ही होगी, ठीक है। और B minus one point five, मैंने अभी आपको क्या बताया था, PROBABILITY कभी भी माइनस में और वन से बड़ी नहीं होगी, तो ये PROBABILITY नहीं होगी, तो ये सीधे रॉन्ग हो गया, ठीक है। अब देखते हैं फिफ्टीन परसेंट को भी चेक कर लेते हैं, मैं आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। फिफ्टीन परसेंट, फिफ्टीन परसेंट यानी कि फिफ्टीन अपॉन हंड्रेड लिख दिया हमने, फाइव थ्री जा फाइव ट्वेंटी जा, ठीक है, टू टेन जा होता है, टू से इसको काटेंगे तो टू वन पॉइंट फाइव जा, यानी कि आ गया जीरो पॉइंट वन फाइव। जब हमने टेन से इसको काटा तो ये हमारा आ गया जीरो पॉइंट वन फाइव, ठीक है, यानी कि ये भी जीरो से बड़ा है और वन से छोटा है, यानी कि ये भी हमारा PROBABILITY होगा। और चौथा जो जीरो पॉइंट सेवन है वो तो सीधे पता है हमको, जीरो से बड़ा और वन से छोटा है, तो हमारा ये भी PROBABILITY होगा, यानी कि जो हमारा PROBABILITY नहीं होगा वो होगा हमारा बी वाला ऑप्शन, ठीक है। समझ गए सभी लोग। इसमें हमको अब सीधी सी बात क्या है, अगर आपको एग्जाम में आएगा तो आपको इतना करने की जरूरत नहीं है, आप सीधे से लिख देंगे PROBABILITY can never be negative, यानी कि हिंदी में क्या लिखेंगे, संभावना कभी भी ऋणात्मक नहीं होती है, ठीक है। तो यहाँ से हम लिख लेंगे क्या कहते हैं कि जो बी है यानी कि option B minus one point five यानी फिर ऋण एक दशमलव पांच हमारी जो संभावना नहीं है, यानी कि हमारी PROBABILITY नहीं है, बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन जो है वो ये है कि if P E is equal to zero point zero five, अगर पी ई यानी किसी चीज के होने की संभावना, जैसे मैंने पी ई आपको ऊपर पे बताया, देखो ये पी ई किसी भी चीज के होने की संभावना है हमारे zero point zero five, what is the PROBABILITY of not E, यानी कि उसी चीज को ना होने की संभावना क्या होगी, ये कहना चाह रहे हैं, हमको पूछना चाह रहे हैं। और मैंने यहाँ पर आपके समझने के लिए फॉर्मूला भी लिख दिया है, पीई यानी कि होने की संभावना, पी नॉट ई यानी कि ना होने की संभावना। आप ऐसा भी लिख सकते हैं, लेकिन अगर आप ये लिखेंगे ना ये ज्यादा सही होगा, ताकि एग्जामिनर जो आपकी कॉपी चेक करते हैं उनको भी समझ में आए अच्छे से, उनको उनके लिए, या आपको भी समझ में आएगा। नॉट ई लिखेंगे, अगर आप ई बार लिख देंगे, अगर आपको याद है चलो ठीक है, वरना आप एक महीने बाद आपने कॉपी खोली, आप PROBABILITY आज पढ़ता हूँ, आप देख रहे हैं देख रहे हैं P E plus E बार, ये यार ये बार क्या होता है, मैं आपको समझ में नहीं आएगा। अगर आपने पी नॉट ई लिखा है तो आपको सीधे समझ में आएगा पी ई यानी कि किसी भी चीज को होने की संभावना, नॉट ई मतलब किसी भी चीज के ना होने की संभावना, इज इक्वल टू कितना होता है वन। यानी कि हमें सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, गिवन, ठीक है, गिवन तो हमारा मूल मंत्र है क्वेश्चन को शुरू करने का। Given P E is equal to है हमारा जीरो पॉइंट जीरो फाइव, ठीक है, और पी नॉट ई हमको निकालना है, हम यहाँ पर लिख देंगे टू फाइंड, टू फाइंड लिख लेते हैं, यह आएगा हमारा to find P not E हमको निकालना है, ठीक है। फिर हमको यूजिंग फॉर्मूला कर देंगे, तो यहाँ से लिख दूंगा मैं यूजिंग फॉर्मूला, फॉर्मूला ऊपर पे लिखा हुआ है, लेकिन अगर आप जब एग्जाम में आएंगे तो ऊपर नहीं लिखेंगे, तब ऐसा लिखेंगे using formula P E plus P not E is equal to one लिखेंगे, तो जब जीरो पॉइंट जीरो फाइव ये हो गया प्लस पी नॉट ई ये हो गया। सीधे से सिंप्लीफिकेशन करना आता है आपको, वही कर दीजिए। अब पी नॉट ई यहाँ पर है, P not E is equal to one minus zero point zero five, ये इधर गया तो जीरो, अब इसको माइनस करेंगे, देखो वन पॉइंट जीरो जीरो लिख सकते हैं नहीं, वन को लिख सकते हैं बिल्कुल, और ये हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो फाइव, यानी कि दस, ये जब इसको, जब इसे वाला जीरो बोरो लेगा तो ये हो जाएगा टेन, टेन हो जाएगा, लेकिन इसको एक दे देगा तो ये बचेगा नाइन, और ये जब इससे बोरो लेगा तो ये होगा टेन, यानी कि टेन माइनस फाइव, फाइव और नाइन माइनस जीरो नाइन, और ये जीरो पॉइंट नाइन फाइव, यानी कि हमारे जो पी नॉट ई यानी कि उसी चीज को ना होने की संभावना कितनी है ज्यादा, यानी कि अगर हम सीधे शब्दों में कहें तो वो चीज होगी ही नहीं, लेकिन फिर भी संभावना निकाले हैं, PROBABILITY निकाले हैं, तो फिर क्या कह सकते हैं, इतनी PROBABILITY हमको ही निकालना है। लेकिन अगर देखिए आप किसी, किसी को होने की संभावना है zero point zero five percent और ना होने की संभावना जीरो पॉइंट नाइन फाइव, तो हम यहाँ पर से कह सकते हैं कि वो चीज नहीं होगी, कह सकते हैं बस, क्योंकि ये भी संभावना है, हम बिल्कुल दावे के साथ नहीं कह सकते वो चीज होगी ही नहीं होगी, क्योंकि उसके होने की संभावना अभी भी है, थोड़ी सी बची हुई है उसके होने की संभावना जीरो पॉइंट जीरो फाइव, ठीक है। तो चलिए आगे को बढ़ते हैं और पढ़ाई करते रहिए, जितना भी आप पढ़ाई करेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा होगा। पढ़ाई करते रहिए, टाइम टेबल बत-, बनाइए अपने एग्जाम्स के लिए, ठीक है। तो चलिए अगली वीडियो की ओर, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है हमारा a bag contains lemon flavoured candies only Malini takes out one candy without looking into the bag what is the probability that she takes out पहला एन ऑरेंज फ्लेवर्ड कैंडी कैंडी दूसरा अ लेमन फ्लेवर्ड कैंडी यानी कि आसान शब्दों में इसको समझाया जाए तो कह रहे हैं कि a bag contains lemon flavoured candy एक बैग है जिसमें लेमन यानी कि नींबू के फ्लेवर की टॉफी है। टॉफी तो सभी जानते हैं, कैंडी टॉफी, ठीक है। एक बैग है जिसमें नींबू के फ्लेवर की, नींबू फ्लेवर की क्या है, टॉफी है, सिर्फ सिर्फ नींबू फ्लेवर की टॉफी है, ठीक है। तो कह रहे हैं कि Malini takes out one candy, यानी कि मालिनी एक किसी लड़की का नाम है, तो मालिनी एक टॉफी निकालती है without looking into the bag, बिना बैग में देखे हुए एक टॉफी निकालती है अपने दोस्तों को देने के लिए या फिर खुद खाने के लिए निकालती है उन्हें बैग में से एक टॉफी, ठीक है। What is the probability that she takes out, ये कह रहे हैं कि क्या संभावना होगी कि जब उसने टॉफी निकाली वो एन ऑरेंज फ्लेवर्ड कैंडी होगी, वो एक संतरे के फ्लेवर की कैंडी होगी, यानी कि संतरे फ्लेवर की जो टॉफी होगी, या फिर लेमन फ्लेवर्ड कैंडी, या फिर नींबू के फ्लेवर की वो कैंडी होगी। क्या कहना है क्वेश्चन, कह रहे हैं कि एक बैग है जिसमें सिर्फ नींबू के फ्लेवर की कैंडी है, मालिनी उसमें से एक टॉफी निकालती है बिना बैग में देखे, तो बताइए कि क्या संभावना होगी कि जो वो टॉफी निकालती है वो एक ऑरेंज फ्लेवर्ड होगी यानी कि संतरे की टेस्टी की होगी, या फिर एक लेमन फ्लेवर्ड होगी यानी कि नींबू के फ्लेवर की होगी, या फिर नींबू फ्लेवर, नींबू के टेस्टी की होगी, ठीक है। तो क्वेश्चन को हम शुरू करते हैं। पहला वाला हम इसका इसका सॉल्यूशन यहाँ पर करते हैं। तो देखिए, अगर जिसने क्वेश्चन को ध्यान से समझा होगा वो समझ गया होगा कि जो इसकी PROBABILITY है वो क्या होगी, क्या होगी, जीरो होगी। अब जीरो क्यों होगी, देखो क्वेश्चन की पहली लाइन में क्या लिखा है, a bag contains lemon flavoured candy, यानी कि जो हमारा बैग है उसमें तो लेमन, सिर्फ लेमन यानी कि नींबू फ्लेवर की टॉफी है, तो उस बैग में ऑरेंज फ्लेवर के कैंडी कहाँ से आएंगी ना। जब क्वेश्चन में हमें दिया गया कि लेमन फ्लेवर कैंडी है तो हमारे पास ऑरेंज फ्लेवर कैंडी नहीं है, तो मैंने यहाँ पर लिखा है bag has only lemon flavoured candy, यानी कि बैग में सिर्फ लेमन यानी कि नींबू के टेस्ट की टॉफी है। Therefore the number of orange flavoured candy is equal to zero, यानी कि जो ऑरेंज फ्लेवर्ड कैंडी ये कि संतरे फ्लेवर की जो कैंडी है उनकी जो संख्या है वो जीरो है यानी शून्य है। तो उसकी PROBABILITY यानी कि संभावना क्या हो जाएगी ऑरेंज फ्लेवर कैंडी की, जीरो अपॉन वन। वन क्यों, क्योंकि एक ही चीज है उसके अंदर। अगर यहाँ पर होता कि यार आ, क्या कहते हैं एक लेमन फ्लेवर की है और एक इसके फ्लेवर की है, तो टोटल आउटकम कितना होता है, दो हो जाता है वहां पर, एक नींबू की थी एक ऑरेंज की थी, तो दो हो जाते हैं। लेकिन बैग में सिर्फ एक ही टाइप की है तो हम अपॉन में लिखेंगे वन, यानी कि zero point one is equal to zero. तो यहाँ से हमें पता चलेगा कि जो PROBABILITY है वो जीरो है। PROBABILITY जीरो भी हो सकती है, वन भी हो सकती है, लेकिन जीरो से कम नहीं होगी माइनस में और वन से बड़ी नहीं होगी, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब तो पता है आपको।
ठीक तो देखिए दूसरा क्या है, लेमन फ्लेवर्ड कैंडी। अब हमें बताना है कि लेमन फ्लेवर्ड कैंडी निकाल, अगर उसने जो टॉफी निकाली वो लेमन फ्लेवर्ड कैंडी होगी, उसकी क्या PROBABILITY है, ठीक है। तो उसकी PROBABILITY क्या है, as there are only lemon flavoured candies, अगर बैग में सिर्फ लेमन ही फ्लेवर की कैंडी है तो PROBABILITY क्या हो जाएगी, सीधे वन, क्योंकि वन अपॉन वन क्या होता है, वन। अगर मैं, मैं कहूँ आपके बैग में एक टॉफी है जो लेमन फ्लेवर की है, तो बताओ कि लेमन फ्लेवर कैंडी निकालने की PROBABILITY क्या होगी, आ, क्योंकि आपको तो पता है, क्योंकि आपको पता है आपके बैग में एक टॉफी है और वो टॉफी भी लेमन फ्लेवर की है, आपको पता है जब बाहर निकालोगे तो आपको पता ही है ना कि लेमन की ही टॉफी निकलेगी, तो उसकी जो PROBABILITY है वो सीधे कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आया होगा। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए, ये देखिए इस क्वेश्चन में क्या लिखा है, देखो, it is given that in a group of three students the PROBABILITY of two students not having the same birthday is zero point nine nine two, ठीक है। What is the PROBABILITY that the two students have the same birthday, ठीक हो गया। ये क्वेश्चन में क्या करें, देखो ये दिया गया है कि एक तीन दोस्तों का ग्रुप है, यानी कि जैसे आप लोग तीन दोस्त हैं कोई भी, मोहन, सोहन और रोहन, तीन दोस्त हैं मोहन, सोहन, रोहन, तो फिर तीन दोस्तों हैं वो, the PROBABILITY of the PROBABILITY of two students not having the same birthday, ठीक है, यानी कि वो कह रहे हैं कि क्या सम, उनकी जो संभावना है कि उनका बर्थडे एक दिन नहीं होगा, ठीक है, मान लो कि एक जनवरी को उनका बर्थडे नहीं होगा, उसकी संभावना दी गई है वो कितनी है, जीरो पॉइंट नाइन नाइन टू, यानी कि जीरो दशमलव शून्य दशमलव नौ नौ दो उसकी PROBABILITY दी गई है, ठीक है। What is the PROBABILITY that the two students have the same birthday, तो ये कह रहे हैं कि क्या संभावना है कि दो दोस्तों की सेम दिन के अंदर बर्थडे होगा। हमको फॉर्मूला पता है क्या होता है, पीई होने की संभावना प्लस पी नॉट ई ना होने की संभावना इज इक्वल टू कितना होता है, वन। ये होता है हमारा फॉर्मूला, ठीक है, फॉर्मूला ये होता है हमारा होने की संभावना प्लस ना होने की संभावना इज इक्वल टू वन। और हमें गिवन है, गिवन है, आप गिवन पहले भी लिख सकते हैं, फॉर्मूला बाद में भी लिख सकते हैं, फॉर्मूला पहले लिखते हैं, गिवन बाद में लिखते हैं, कोई दिक्कत नहीं उसमें। गिवन हमें क्या है, पी नॉट ई, यानी कि उनके बर्थडे सेम दिन में होने की संभावना नहीं दी गई है, वो कितनी है, zero point nine nine two. Birthday same दिन नहीं होगा उसकी PROBABILITY दी गई है हमें कितनी है, जीरो पॉइंट नाइन नाइन टू, तो ठीक हो गया, ये हो गया वो। और पीई तो हम निकाल देंगे पीई, ई तो ऐसे ही रहेगा क्योंकि हमको उनके होने की संभावना निकालनी, ना होने की दी है तो हमको फॉर्मूले में रख देंगे, तो ये हो जाएगा zero point nine nine two is equal to one. जब इसको उधर ले जाएँगे तो क्या हो जाएगा ये P E is equal to one minus zero point nine nine two, यानी कि वन पॉइंट तीन जीरो और zero point nine nine two. इस जीरो ने इससे बोरो लिया तो दस हो गया, इसने इसको दिया तो ये नौ हो जाएगा, इसने भी दस हो गया, इससे बोरो लिया तो इसने इसको दिया तो ये भी नौ हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा दस, यानी कि दस में से दो माइनस करो आठ, नौ में से नौ माइनस करो जीरो, नौ में से नौ माइनस करो जीरो, जीरो में से जीरो माइनस ये भी जीरो हो जाएगा, यानी कि हमारा जो होने की संभावना, उनके बर्थडे सेम दिन होने की जो संभावना है वो zero point zero zero eight है, बहुत मिनिमम है, लेकिन उनके बर्थडे हो सकते हैं सेम, ये हमारी संभावना है, ठीक है।
तो ये हमारा आंसर हो गया। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखो, अगला क्वेश्चन थोड़ा सा अलग टाइप का है। है, अलग हर टाइप के क्वेश्चन आपको कवर बताए जाएँगे कि पेपर में किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है? तो देखिए a bag contains three red balls and five black balls a ball is drawn at random from the bag what is the probability that the ball drawn is red दूसरा नॉट रेड चलिए मैं इस क्वेश्चन को आपको समझाता हूँ। A bag contains three red balls यानी कि एक बैग है जिसमें तीन लाल बॉल हैं, ठीक है? मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ये सब गिवन है। तो यहाँ पर गिवन लिख देता हूँ मैं साथ साथ में। गिवन है हमको गिवन है हमें रेड बॉल्स रेड बॉल्स कितनी है देखो? थ्री ठीक है? अब bag contain three red balls यानी कि जो लाल बॉल्स हैं वो तीन है एंड फाइव ब्लैक बॉल्स तो यहाँ पर यानी कि मैं यहाँ पर लिखूं अगर ब्लैक बॉल यानी कि काली गेंद कितनी है? Black balls is equal to कितनी है? पाँच। रेड है तीन ब्लैक है पाँच। ये मैं लिखा, ठीक है? फिर है what is the probability that the ball drawn is red not red तो ये कह रहे हैं कि क्या संभावना है कि जब हमने बॉल निकाली तो वो रेड होगी, यानी कि यानी एक तो रेड होगी की PROBABILITY निकालनी, दूसरे की नॉट रेड यानी कि उसके क्या निकालनी है? ब्लू होने की संभावना निकालनी, सीधी सी बात है, ठीक है? तो ये सबसे पहले टोटल नंबर ऑफ़ बॉल से कितनी हो जाएँगे फिर अब? रेड बॉल से तीन है और खाली चार हैं तो टोटल बॉल से कितनी हो जाएँगे हमारे पास? Eight total is equal to eight balls ठीक है? और PROBABILITY का फॉर्मूला क्या होता है? PROBABILITY is equal to number of outcome यानी कि जो जो हमें निकालना है वो ऊपर आएगा number of outcome upon total number of outcomes यानी कि सबको मिला के टोटल नंबर ऑफ़ आउटकम्स ठीक हो गया? तो देखिए, अब इसको शुरू करते हैं। तो पहला निकालना है हमको पी रेड रेड होने की संभावना निकालनी है। तो देखो, लाल कितनी बॉल है देखो, तीन बॉल है तो ऊपर पे लिखेंगे हम तीन, और टोटल बॉल कितनी है? आठ, यानी कि जो हमारे रेड बॉल जब हम बैग में हाथ डालेंगे और जब हमारे हाथ में लाल बॉल आएगी, उसकी संभावना कितनी है? थ्री बाई एट ये हमारा सीधे से एक आंसर हो गया, ठीक है? और जो दूसरा वाला है, उसमें निकालना है कि पी नॉट रेड अब इसको दो टाइप से कर सकते हैं P not red P not red यानी कि रेड जो जो बॉल रेड नहीं है, वो कितनी है? पाँच। तो पाँच अपॉन टोटल कितनी है? आठ, यानी कि पाँच अपॉन आठ, ऐसे भी आ सकता है आंसर, क्योंकि ठीक है, ऐसे भी आ सकता है। और एक तरीका हमको पता है क्या होता है formula P E plus P not E is equal to one हमें पता है होने मतलब कि जो लाल है, यहाँ पर लिखूं अगर मैं पी की जगह P red P not red यानी कि हमें पता है पी रेड का PROBABILITY कितनी है? थ्री अपॉन एट तो हम लिखेंगे थ्री अपॉन एट प्लस हमको यही निकालना है P not red is equal to one तो अब जब इसको इधर को ले जाएँगे तो ये हो जाएगा P not red Is equal to one minus three upon eight होगा नहीं होगा, जब यहाँ प्लस में है तो यहाँ जाके माइनस। अब एलसीएम लेंगे तो eight minus three upon eight, यानी कि ये पी नॉट रेड होने की जो संभावना है वो कितनी है, फाइव अपॉन एट, ठीक है। ये हमारा आंसर, ये आंसर हमारा आंसर हो गया फाइव अपॉन एट, ठीक हो गया। ये हमारी दूसरी मेथड है। अब देखो, एक तो हमने निकाला पी नॉट रेड सीधे से, क्योंकि हमें पता है कि पांच बॉल ऐसी हैं जो रेड नहीं है, यानी कि ब्लैक है अपॉन टोटल। इस तरह ये भी करोगे आपका बिल्कुल सही है, और आप इस तरीके से करोगे बिल्कुल सही है। मतलब दोनों में फर्क क्या है ये आप सीधे से देख सकते हैं। ये हमारा जल्दी निकल जाएगा, थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, यानी कि इसमें पंद्रह या बीस सेकंड ज्यादा लग रहे हैं और उसमें कम लग रहे हैं, ठीक है। तो ये आपकी इच्छा है कि आप ये करना चाहिए, ये करना चाहिए। अगर आपको इससे आ रहा है तो आप ये करिए, इससे आ रहा है तो ये करिए। अगर टाइम, अगर आपका टाइम ज्यादा है तो आप इससे करिए, अगर टाइम ज्यादा भी है कम भी है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस आपको किस तरीके से आ रहा है आप और उस क्वेश्चन को कैसे कर रहे हैं ये फर्क पड़ता है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको PROBABILITY समझ में आएगी। PROBABILITY क्या होती है, किसी भी चीज के होने की संभावना को हम PROBABILITY कहते हैं। PROBABILITY को हिंदी में ही संभावना कहते हैं। किसी भी चीज के होने की संभावना या फिर घटना को हम संभावना कहते हैं, ठीक है, ये सीधी सी बात है। और PROBABILITY क्या होती है, एक से छोटी होती है और जीरो से बड़ी, जीरो और जीरो के से बड़ी और वन और वन, वन के बराबर और वन से छोटी PROBABILITY होती है। वन से बड़ी कभी नहीं होगी, जीरो से छोटी कभी नहीं होगी, ये आप मान लीजिए, ठीक है। और किसी भी चीज के होने की संभावना और न होने की संभावना बराबर कितना होता है, वन, यानी कि P E plus P not E is equal to one, ठीक हो गया। इसलिए ये, ये हैं आपके PROBABILITY के नोट्स, आप इनको लिख लीजिए अच्छे से, रफ कॉपी में एक नोट्स की कॉपी बनाइए जिसमें आप सभी नोट्स लिखिए, ताकि आप जब पेपर करने जाएं तो उसको जस्ट से रिवाइज कर लें, जल्दी से आपको रिवाइज हो जाएगी ये, ये चीज है, ये चीज पढ़नी है, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी, और सब्सक्राइब करके जाइए। जो वो लाल बटन है सब्सक्राइब, उसको दबाइए और जो वहां पर उसके बगल में घंटी बनी होती है उसको दबा के ऑल पे कर लीजिए, ठीक है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दो गज की दूरी, मास्क है जरूरी, मास्क लगाएं जरूर से जरूर, हाथों में सैनिटाइजर का यूज करें, सैनिटाइजर नहीं है तो अच्छे से हाथों को धोएं, किसी भी कोई भी खाना पीना खाने से पहले हाथों को धोएं, आसपास साफ सफाई बनाए रखें, अपना और अपने घर वालों का ध्यान रखिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, take care.